नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको बताने वाले हैं बालों के लिए करी पत्ते के फायदे और उपयोग करने के क्या तरीके हैं। करी पत्ते में प्रोटीन, विटामिन और बीटा कैरोटीन पोषक तत्व भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो हमारे बालों को मजबूत और उन्हें लंबा, घना व खूबसूरत बनाता है। चलिए जानते हैं करी पत्ते के फायदों के बारे में। नंबर एक, करी पत्ता प्रोटीन और आयरन का अच्छा स्रोत है। ये दोनों ही पोषक तत्व बालों के लिए जरूरी हैं। ये बालों को जड़ों से मजबूत कर उन्हें बढ़ने में मदद करते हैं। आइए जानते हैं इसका उपयोग हम बालों के विकास के लिए कैसे कर सकते हैं। एक पैन में दो से तीन बड़े चम्मच नारियल तेल और एक मुट्ठी ताज़ा करी पत्ते को डालें। तेल को तब तक गर्म करें जब तक कि आपको पत्तियों के चारों ओर कालापन दिखाई न दे। ठंडा होने के बाद तेल को बालों की जड़ों में लगाएं और फिर उंगलियों से धीरे-धीरे मालिश करें। फिर इसे एक घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ दे और फिर शैम्पू से धो ले। नंबर दो, प्रोटीन की कमी से होने वाली बीमारी क्वाशियोरकोर और मरास्मस के कारण बाल झड़ने और पतले होने की समस्या होती है। ऐसे में प्रोटीन युक्त करी पत्ते का उपयोग बालों के लिए लाभकारी होता है। प्रोटीन कमजोर बालों की जड़ों में पर्याप्त पोषण दे सकते हैं, जिससे बाल लंबे और मजबूत हो सकते हैं। साथ ही प्रोटीन युक्त करी पत्ते का उपयोग बालों का झड़ना भी कम करता है। आइए जानते हैं इसका उपयोग। कुछ करी पत्तों और दही को ब्लेंडर में डालें और गाढ़ा व चिकना पेस्ट बना लें। फिर इस हेयर मास्क को अपने स्कैल्प और बालों की जड़ों में लगाकर हल्के-हल्के हाथों से मालिश करें। इसे करीब 30 मिनट के लिए छोड़ दे और फिर शैम्पू से धो ले। नंबर तीन, करी पत्ते के अर्क में कई औषधीय गुण पाए जाते हैं जो बालों के लिए फायदेमंद है। इसके औषधीय गुण आपके बालों को सफेद होने से भी रोक सकते हैं, जिससे बालों को उनका प्राकृतिक रंग फिर से मिल सकता है। आइए जानते हैं इसका उपयोग। एक चम्मच करी पत्ते का तेल, आधा चम्मच नारियल का तेल, दोनों तेल को आपस में मिला लें। फिर इस मिश्रण को बालों में लगाकर मसाज करें और करीब आधे घंटे बाद शैम्पू कर लें। नंबर चार, करी पत्ते में एंटीफंगल गुण होते हैं जो डैंड्रफ और रूखेपन से बालों की रक्षा करते हैं, इसलिए डैंड्रफ से बचने के लिए करी पत्ते का उपयोग फायदेमंद हो सकता है। आइए जानते हैं इसका उपयोग। एक चम्मच करी पत्ता का तेल, कपूर के तेल की कुछ बूंदें, दोनों तेलों को अच्छी तरह से मिलाएं। इस मिश्रण से अपने बालों में हल्के-हल्के हाथों से मसाज करें। इसके बाद शैम्पू से बालों को धो लें। नंबर पाँच।
बालों के झड़ने और बैक्टीरिया के प्रभाव से स्कैल्प संक्रमित हो जाता है। करी पत्ते में एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं और ये बालों को झड़ने से भी रोक सकते हैं। करी पत्ते के इस गुण के कारण त्वचा में मौजूद बैक्टीरिया को साफ किया जा सकता है और स्कैल्प के संक्रमण से बचाव किया जा सकता है। लेकिन ध्यान रहे कि स्कैल्प के संक्रमण के लिए डॉक्टरी परामर्श लेना जरूरी है। आइए जानते हैं इसका उपयोग। एक चम्मच करी पत्ते का तेल, एक चम्मच नारियल तेल, आधा चम्मच कपूर तेल, इन सभी तेलों को आपस में अच्छी तरह से मिला लें। फिर इस मिश्रण को अपने स्कैल्प पर लगाकर आराम आराम से मालिश करें। इसके करीब 30 मिनट बाद शैम्पू से बालों को धो लें। धन्यवाद दोस्तों। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें।